नमस्कार, मैं हूं अनुज मिश्रा और आप देख रहे हैं S P N nine news. आज हम ऐसी खबर से आपको रूबरू कराने जा रहे हैं जो उत्तर प्रदेश की पुलिस पर लगे कलंकों का सब जवाब देगी। यानी कि उत्तर प्रदेश पुलिस के ऊपर बहुत सारे ऐसे कलंक लगे हुए हैं जो yogi adityanath नहीं छुटा सकते और उन्हीं के कार्यकाल में ये कलंक लगे हुए हैं। ऐसे दाग हैं जो उत्तर प्रदेश पुलिस मिटा नहीं सकती। कई ऐसी चीजें हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस ने किस तरीके से एनकाउंटर की एक मुहिम छेड़ी और उस एनकाउंटर में छोटे अपराधियों का नाम यानी कि इनाम रख करके उन्हें कितना बड़ा बना दिया जाता है और कई पुलिसकर्मी जो हैं चालीस से पैंतालीस और ज़्यादा ही पुलिसकर्मी होंगे जिनका एनकाउंटर कर दिया गया, हत्या कर दी गई। और विवेक तिवारी के मामले में पुलिस ने किस तरीके से लीपापोती की और किस तरीके से एक पुलिस वाले ने अपने रौब में आकर के एक आम इंसान की हत्या कर दी, ये आपने देखा। और किस तरीके से, क्योंकि उत्तर प्रदेश पुलिस की जो घटनाक्रम है ये सिर्फ विवेक तिवारी का एक मसला नहीं था। विवेक तिवारी से पहले भी कई ऐसी घटनाएं हैं जिसमें पुलिस ने कायरा कायराना हरकत की है, चाहे वो उन्नाव यानी कि bjp के राज्य में किस तरीके से पुलिस खुलेआम अपने आप को ही कानून समझ बैठती है, वो हम आपको बता रहे हैं। उन्नाव में किस तरीके से एक थाने के अंदर एक पिता को पीटा जाता है, उसको पीट पीट कर हत्या कर दी जाती है मात्र एक bjp के विधायक के कहने पर। और फिर जब मीडिया का दबाव पड़ा, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीके कोर्ट ने उसको धमकियां देना शुरू किया राज्य सरकार को, तब जाके इस पर संज्ञान लिया गया और विधायक पकड़ा गया। ऐसे ही अलीगढ़ में जिस तरीके से घटना का चक्र चला, अब इस पर पूरी घटना हम आपको इस रिपोर्ट में दिखा रहे हैं कि आखिरकार किस तरीके से ब्रिटिश काल में भी इस तरीके की एनकाउंटर नहीं हुआ करते थे जिस तरीके से ने जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की पुलिस ने अपना रवैया अपनाया है। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
yogi adityanath एक मठ के प्रमुख से उठकर देश के सबसे अधिक आबादी वाले राज्य के मुख्यमंत्री बने। उनकी पुलिस किस तरह से न्याय देने की पश्चिमी देशों वाले निरंकुश रवैये को अपना रही है, ये भी इस घटना से साफ हो गया है।
सूबे में अपराध रोकने के नाम पर आदित्यनाथ योगी नेतृत्व में यूपी पुलिस ने एनकाउंटर जैसे मध्यकालीन साधन अपना लिए हैं, जिन्होंने पुलिस को एक ऐसे शिकारी बना दिया है जो खुद को ही कानून समझने लगे हैं। अड़तीस साल के विवेक तिवारी अट्ठाईस सितंबर की रात अपनी कंपनी की एक पार्टी से घर लौट रहे थे, जब उनका सामना यूपी पुलिस के एक जवान से हुआ। पुलिस वाले का दावा है कि उन्होंने विवेक की कार को रोकने की कोशिश की थी, लेकिन सहज ज्ञान यही कहता है कि देर रात अगर कोई कार रोके तो रुकना ठीक नहीं है। फिर उत्तर प्रदेश में तो इसे लेकर सुरक्षा पर चर्चा हमेशा हो रही है। विवेक ने भी शायद उसी बात का पालन किया। ऐसा उन्होंने शायद इसलिए भी किया हो कि एक महिला सहकर्मी उनके साथ कार में मौजूद थी, जिन्हें विवेक घर छोड़ने वाले थे। लेकिन कार नहीं रोकने के जवाब में यूपी पुलिस के जवान ने पिस्टल निकालकर उन पर गोली चलाना ज़्यादा ठीक समझा। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के अनुसार गोली कार के अगले शीशे को छेदती हुई विवेक के गले के पास लगी और उनकी मौत हो गई। विवेक की सहकर्मी sana khan, जो कि इस मामले की अकेली चश्मदीद है, वो अभी भी सदमे से बाहर नहीं निकल पाई हैं, लेकिन उन्हें ये ठीक से याद है कि विवेक ने कैसे सड़क के बीच में खड़ी पुलिस की मोटरसाइकिल को बचाते हुए अपनी कार आगे निकाली थी, लेकिन ऐसा करने की सज़ा पुलिस वाले ने उन्हें दी। इस घटना ने लोगों में अनुशासन नहीं बल्कि पुलिस का डर बैठाया। अगर विवेक ने गाड़ी रोक भी ली होती तो क्या उनके पास हाथापाई की संभावना बिल्कुल नहीं होती, या उससे बदतर भी हो सकता था। आखिरकार रात में पुलिस द्वारा लोगों के उत्पीड़न के बारे में किसने नहीं सुना। ऐसे में विवेक ने जो अपनी समझ से चुना, उसका नतीजा इतना खौफनाक साबित हुआ। साल उन्नीस सौ साठ में इलाहाबाद कोर्ट में नामी न्यायाधीश रहे ए एन मुल्ला ने अपने एक फैसले में कहा था, मैं ये पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ कि पूरे देश में एक भी ग्रुप नहीं है जिसके अपराध का रिकॉर्ड उस संगठित इकाई के क्राइम रिकॉर्ड से टक्कर ले सके, जिसे देश में भारतीय पुलिस बल के नाम से जाना जाता है। जब भी कोई ऐसी घटना सुनाई पड़ती है जिसमें पुलिस द्वारा किसी को गोली मारे जाने का उल्लेख होता है, हर बार मुझे उन्नीस सौ साठ का कोर्ट का वो फैसला याद आ जाता है। निश्चित तौर पर यूपी पुलिस के दृष्टिकोण में रत्ती भर बदलाव नहीं आया, या ये कहें कि वक्त के साथ पुलिस का दृष्टिकोण खराब ही हुआ है तो गलत नहीं होगा। कुछ महीने पहले ही यूपी के पुलिस चीफ रहे सुखलाल सिंह ने एक इंटरव्यू में कहा था कि ब्रिटिश काल की पुलिस भी ईमानदारी और व्यवहार के मामले में तुलनात्मक रूप से आज की यूपी पुलिस से बेहतर थी। उन्होंने तो ये भी तक कहा था कि भले ही ब्रिटिश शासन में पुलिस भारतीय लोगों के प्रति असंवेदनशीलता रही हो, लेकिन उस दौर में फर्जी जांच या एनकाउंटर नहीं होते थे।
विवेक तिवारी का मामला कोई पहला मामला नहीं है जब पुलिस ने किसी शख्स को कार नहीं रोकने पर गोली मार दी हो, लेकिन जो बदलाव अब महसूस किया जा रहा है वो ये है कि हत्या का अभियुक्त पुलिस वाला एक घमंडी आदमी की शैली में खुलेआम बयानबाजी भी कर रहा है। वो कैमरे पर बिना किसी डर के अपने बयान बदल रहा है और उसके साथी थाने में मुस्कुरा रहे हैं। पुलिस वाले का आरोप है कि विवेक तिवारी उनकी मोटरसाइकिल पर कार चढ़ाकर उन्हें मारना भी चाहता था, लेकिन ज़्यादा चौंकाने वाली बात तो ये थी कि शुरुआत में उनके वरिष्ठ पुलिस अधिकारी उनके दावे को सही भी मान रहे थे। यदि मीडिया ने लगातार दबाव न बनाया होता तो लखनऊ के पुलिस अधीक्षक भी अपने सिपाही की बात खुशी खुशी दोहरा रहे होते। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने व्यक्तिगत हस्तक्षेप के बाद भी गोली चलाने वाले सिपाही प्रशांत चौधरी के खिलाफ धारा तीन सौ दो के तहत कत्ल का मामला दर्ज किया गया। राजनाथ सिंह ने मुख्यमंत्री yogi adityanath और पुलिस महानिदेशक ओ पी सिंह से बात की। लखनऊ राजनाथ सिंह का संसदीय क्षेत्र भी है, वो मूक दर्शक कैसे बने रहते थे। और फिर मुख्यमंत्री और पुलिस महानिदेशक ने घटना की आलोचना की और दोषियों पर सख्त कार्रवाई सुनिश्चित करने का बयान दिया। पीड़ित परिवार का गुस्सा शांत करने के लिए सरकार के पच्चीस लाख रुपए की सहायता राशि की घोषणा भी कर दी और मृतक की पत्नी को लखनऊ नगर निगम में क्लर्क की नौकरी भी दे दी। हालांकि सभी ये सवाल जरूर पूछ रहे हैं कि क्या मुख्यमंत्री एनकाउंटर को लेकर अपनी नीति पर पुनर्विचार करेंगे। स्पष्ट तौर पर इसी नीति ने गोली चलाने को उत्सुक पुलिस वालों का मनोबल बढ़ाया है। उत्तर प्रदेश के पुलिस वालों को अब आमतौर पर यह लगता है कि वो कत्ल करके भी आसानी से बच जाएंगे। बीते बारह महीने में योगी की पुलिस ने देश भर में सोलह सौ से अधिक एनकाउंटर किए। उनमें से सड़सठ लोग मारे गए हैं, जिनमें से अधिकतर ऐसे छोटे मोटे अपराधी थे जिन पर पुलिस ने इनामी घोषित करके उन्हें बड़ा बना दिया था। एनकाउंटर में मारे गए कथित अपराधियों में से ज़्यादातर मुसलमान, दलित और अन्य पिछड़ा वर्ग के हैं। मुठभेड़ों में ये आंकड़े योगी सरकार के किसी वर्ग से भेदभाव न करने और सबका साथ सबका विकास के दावे की पोल खोलते हैं। अलीगढ़ में जिस तरह की कथित एनकाउंटर की लाइव कवरेज के लिए मीडिया कर्मियों को बुलाया गया, वो उन्हीं पूर्वाग्रहों का मजबूत जिनकी यूपी पुलिस अपराध नियंत्रण कर रही है। bjp के कई नेता भी ये मान बात मानते हैं कि एनकाउंटर अभियान सरकार के अपराध के खिलाफ सख्त छवि स्थापित करने के लिए ही चलाया जा रहा है। सरकार ये संदेश देना चाहती है कि वे कानून व्यवस्था को लेकर गंभीर हैं। वो कानून व्यवस्था को कथित तौर पर पूर्ववर्ती समाजवादी सरकार के कार्यकाल में बेहद चरमराई हुई थी, लेकिन तथ्य ये भी है कि जघन्य अपराध पहले ही तरह ही हो रहे हैं और बलात्कार के आंकड़े बढ़ रहे हैं। विडंबना यह है कि इस सब के बावजूद मुख्यमंत्री की प्राथमिकता कथित लव जिहाद रोकना, एंटी रोमियो स्क्वाड बनाना, गोहत्या रोकना ही है। उन्नाव को वो चर्चित मामला तो हम सबको याद ही है जिसमें एक कथित गैंगरेप पीड़िता के पिता को थाने के अंदर ही बेरहमी से पीट पीट कर मार दिया गया।
पुलिस ने आंखें मूंद ली क्योंकि ये सब एक bjp विधायक के कहने पर हो रहा था। घटना के मीडिया में आने और हाई कोर्ट के स्वतः संज्ञान लेने के बाद ही प्रदेश सरकार ने कार्रवाई की और विधायक को गिरफ्तार कर लिया। प्रकाश सिंह पुलिस सुधार समिति की सिफारिशों और सुप्रीम कोर्ट की ओर से निर्धारित दिशा निर्देश का पालन करके ही सरकार पुलिस व्यवस्था के बिगड़ रही है। पुलिस व्यवस्था के बिगड़े रहे स्वास्थ्य को ठीक कर सकती है। इनमें से एक अहम सिफारिश है पुलिस की कानून व्यवस्था बनाए रखने की भूमिका को जांच करने की भूमिका से अलग करना। प्रकाश सिंह पंजाब और यूपी पुलिस ने प्रमुख रहने के अलावा बीएसपी के महानिदेशक भी रह चुके हैं। उन्होंने एक स्वतंत्र जांच एजेंसी की स्थापना की स्पष्ट सिफारिश की थी। पाँच साल पहले भारत के सुप्रीम कोर्ट ने भी इन सिफारिशों पर अपनी मोहर लगा दी थी, लेकिन राज्य सरकारें उन्हें नज़रअंदाज करती रहीं और अब नतीजा बिल्कुल साफ है। एप्पल के कर्मचारी विवेक तिवारी की मौत के मामले की जांच हत्या अभियुक्तों के सहकर्मी ही करेंगे। वो पुलिसकर्मी को कानून व्यवस्था लागू करने के अलावा आपराधिक मामलों की जांच करने की भूमिका भी निभाते हैं और इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि खून पानी से गाढ़ा होता है। ऐसे में अगर पुलिस के जांचकर्ता अपने सहकर्मियों को बचाने के लिए मामले को हल्का करने की कोशिशें करते तो किसी भी हैरानी नहीं होनी चाहिए। यही वजह है कि ऐसे मामले अक्सर सी बी आई के पास पहुंच जाते हैं। सी बी आई को आज भी स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच एजेंसी तो माना ही जाता है, भले ही ऐसा नहीं हो।
तो आपने देखा कि uttar pradesh police की कितनी कायराना हरकत और इस uttar pradesh police पे दाग ऐसे हैं जो उनको मिटाना मुश्किल पड़ जाएगा और इसीलिए uttar pradesh police को हमेशा कोसा जाता है। हालांकि उत्तर प्रदेश की पुलिस क्यों, अगर हिंदुस्तान की किसी भी पुलिस को अगर आप देखेंगे तो पुलिस वालों की हरकतें कुछ ऐसी होती हैं कि देश का कोई भी नागरिक पुलिस वालों पर विश्वास नहीं किया करता है और इसमें वो वाले पुलिस भी पिस जाते हैं जो ईमानदार और अपनी कर्मनिष्ठा से उस पद पर कार्यरत हैं और अपना ईमानदारी के साथ काम करते हैं। आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।